साल 2022 के पहले Surya Grahan लगने का वक्त आ गया है। अप्रैल महीने के आखिरी दिन यानी 30 अप्रैल को Surya Grahan लगने वाला है। बताया जा रहा है कि इस बार aanshik surya grahan होगा, जिसका प्रभाव आम Surya Grahan से कम होगा। Surya Grahan के करीब आने के साथ ही धार्मिक रूप से भी इसके कई तरह के प्रभाव देखे जा रहे हैं। इसके अलावा Surya Grahan के कई साइंटिफिक महत्व भी बताए जा रहे हैं और इससे पड़ने वाले असर पर चर्चा की जा रही है। वहीं aanshik surya grahan होने की वजह से आंशिक और सामान्य Surya Grahan को लेकर भी कई तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं। तो आज हम आपको बताते हैं कि आखिर aanshik surya grahan क्या होता है और जब ये Surya Grahan होता है तो आकाश में कौन सी परिस्थितियों में बदलाव होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सूर्य अपनी कक्षा में भ्रमण करता रहता है, लेकिन जब सूर्य और पृथ्वी के मध्य में चंद्रमा आ जाता है तो हम लोगों को सूर्य दिखाई नहीं देता है। इसे ही Surya Grahan कहते हैं। इस साल ये परिस्थिति अप्रैल के महीने में होने वाली है और ये साल का पहला Surya Grahan ही aanshik surya grahan होने वाला है। aanshik surya grahan का मतलब होता है कि चांद सूर्य की कुछ ही किरणों को पृथ्वी तक आने से रोक पाएगा, जिस वजह से इसे आंशिक या फिर Partial Solar Eclipse कहते हैं। नासा का कहना है कि 30 अप्रैल को चांद के बीच में आने की वजह से सूर्य का 64% हिस्सा ढक जाएगा, यानी चांद सूर्य के 64% हिस्से को ही प्रभावित कर पाएगा और पृथ्वी पर आने वाली रोशनी पूरी तरह से नहीं रोक पाएगा। aanshik surya grahan होने की वजह से सूर्य, चंद्र और पृथ्वी एक स्ट्रेट लाइन में नहीं आएंगे और चांद पूरी तरह से बीच में नहीं आएगा। ऐसे में चांद सूर्य के आउटर पार्ट पर छाया डालेगा, जिसे पेनुमम्बार के नाम से भी जाना जाता है। ऐसे Surya Grahan तीन तरह का होता है, जिसमें purn surya grahan, aanshik surya grahan और वलयाकार Surya Grahan शामिल है। purn surya grahan की बात करें तो purn surya grahan के समय चंद्रमा पृथ्वी के काफ़ी पास रहते हुए सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है और चंद्रमा पृथ्वी को अपनी छाया से पूरा ढक देता है। इस स्थिति में पृथ्वी पर बिल्कुल भी रोशनी नहीं आती है। aanshik surya grahan की बात करें तो इस प्रकार के Surya Grahan में चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी के बीच में ऐसे आ जाता है कि सूर्य का कुछ ही भाग पृथ्वी से दिखाई नहीं देता है, यानी सूर्य पूरी तरह से ढकता नहीं है। वलयाकार Surya Grahan की बात करें तो वलयाकार Surya Grahan में चंद्रमा के पृथ्वी से दूर रहने पर भी जब ये सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है और इस प्रकार से सूर्य को ढकता है कि सूर्य का केवल मध्य भाग ही छाया क्षेत्र में आता है। इस स्थिति में चांद सूर्य के सामने छोटा पड़ जाता है और बीच में आने के बाद भी चारों तरफ से सूर्य दिखा, दिखता रहता है और ये रिंग की तरह दिखता है। इसी कारण कंगन या फिर वलय के रूप में चमकता हुई दिखाई देता है, इसलिए इसे रिंग ऑफ फायर भी कहा, कहा जाता है। इस बार Surya Grahan 30 अप्रैल दिन शनिवार को देर रात बारह बजकर पंद्रह मिनट पर प्रारंभ होगा। इसका समापन 1 मई दिन रविवार को सुबह चार बजकर सात मिनट पर होगा। खास बात यह है कि ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। जिस वक्त ये Surya Grahan होगा उस वक्त भारत में रात होगी और इसे भारत के लोग देख नहीं पाएंगे।
ये बोलिविया, पेरू, साउथ अमेरिका और अटलांटिक महासागर में दिखाई देगा। साथ ही माना जा रहा है कि इस बार कोई सूतक काल भी नहीं है। I hope आपको aanshik surya grahan के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।